तो ऐश केचम फाइनली जीत चुका है पोकेमोन वर्ल्ड कोरोनेशन सीरीज़ को। पोकेमोन 25 सालों से चला रहा और ऐश ने कितने ही ऐसी लीगों में हिस्सा लिया था कि ऐश इस लीग को जीतेगा, अब बनेगा pokemon master. हम लोग काफ़ी समय से वेट कर रहे थे। इंडिया में तो खाली इंडिगो लीग और कांटो लीग ही आ, आती थी और जोटो लीग भी, जिसे कि हम लोग बहुत बार रिपीट कर करके देख चुके थे। मगर हम लोग हर बार सोचते थे कि इस बार ऐश ज़रूर जीत जाएगा। सारे बैजेस कलेक्ट करने के बाद ऐश स्टार्टिंग में इतना बड़ा बेवकूफ़ उसे दिखाया गया था, कैसे एक बच्चा जो कि पोकेमोन को भी नहीं कैच कर सकता था, आज वो एक चैंपियन बन चुका है। कहाँ मिस्टी उसका मजाक उड़ाया करती थी कि वो एक बच्चा है, कहाँ ब्रॉक उसे ऐसे ही बैच दे दिया था कि ले जाओ तुम बस। एक छोटे से बच्चे से हमने उसको इवॉल्व होते हुए देखा, वो कितना मैच्योर हुआ है हमने खुद से देखा है। हर सीरीज़ हर लीग में हम लोग इसी चीज़ का वेट करते थे कि इस बार ऐश जीत जाएगा, हम लोग यही सोचा करते थे, मगर अब फाइनली जाके वो जीता है। इसके पीछे ऐश की कितनी ज़्यादा मेहनत है वो हम सबको पता है। हम सबने इस सीरीज़ में सोचा था कि या तो ऐश का जो एस पोकेमोन, जो सबसे ताकतवर पोकेमोन है, वही आएंगे आएंगे लियोन को चारिज़ार्ड को हराने के लिए। हमने सोचा था चारिज़ार्ड आएगा, सेप्टाइल आएगा, ग्रेनिंजा आएगा, लुकारियो, ग्रेनिंजा कुछ तो आएगा जो हरा देगा उसके चारिज़ार्ड को। मगर हम एक को भूल रहे थे, पिकाचू। यही है ऐश का पहला पोकेमोन जो ऐश के साथ शुरू से है। भले ही इसने शुरू में साथ ना दिया था, मगर आज ये उसको कहाँ लेकर आ चुका है। और साथ ही साथ इस मैच के टाइम पे सारे के सारे कैरेक्टर्स रिटर्न किए थे, हमारी मिस्टी, ब्रॉक, मे, सरीना और यहाँ तक कि लोग पिजियोट और बटरफ्री को भूल चुके थे, मगर वो भी रिटर्न करता है। यहाँ पर नागानाडेल, मैगनाडेल, मैग, उसके बाद साथ ही साथ सोलोगैलियो और मेलमेटल भी रिटर्न करते हैं। हमने पोकेमोन को बचपन से किसी कहानी या वगैरह वगैरह की चीज़ से नहीं देखा था, इससे हमारे शुरू से इमोशन जुड़े हुए थे कि कब ऐश pokemon master बनेगा। हम अपना आधा से ज़्यादा टाइम वो रिपीट एपिसोड देखने में ही बिता देते थे। बार बार सेम एपिसोड को दिखा देखते थे कि कैसे पहले पिकाचू हार जाएगा, फिर पिकाचू ज़रूर हराएगा उसे। इसमें ऐश ने उन पोकेमोन्स को हराया जो आज तक कभी नहीं हारे थे, जैसे कि सबसे पहले मेटाग्रॉस जो कि आज तक अनडिफिटेड था, उसे हराया है। सिंथिया का गारचॉम्प जो कि आज तक अनडिफिटेड था, उसे भी ऐश ने हराया। और फाइनली जिगांटामैक्स चारिज़ार्ड जो कि आज तक नहीं हारा था, उसे भी ऐश के पिकाचू ने हराया है। तो ऐश ने इस विक्ट्री के साथ काफ़ी सारे रिकॉर्ड भी तोड़े हैं और अब जाके शायद हमारा ऐश pokemon master बन चुका है। इसकी कोई कंफर्मेशन तो नहीं मिली है कि वो मास्टर बन चुका है, पर मोस्ट प्रोबेबली वो बन ही चुका होगा क्योंकि वो अब तक के सारे टॉप कैरेक्टर्स को हरा चुका है। अब पता नहीं आगे आने वाली सीरीज़ में क्या होगा, जो अगली सीरीज़ आने वाली है स्कारलेट और वॉयलेट, मगर तब भी हम पोकेमोन देखेंगे। हम लोगों ने इस टाइम का आज से नहीं बहुत समय से वेट कर रहे थे कि ऐश अब फाइनली जीत जाएगा और अब ऐश जीत चुका है। हमसे ज़्यादा तो मुझे लगता है कि ज़्यादा कंफर्म टीम रॉकेट को ही था कि पिकाचू ज़रूर जीतेगा, क्योंकि वो अभी भी पिकाचू के पीछे ही पड़े हैं।
पोकेमोन कोई कार्टून या फिर कोई एनिमे से हम इसे नहीं देखते हैं, हम इसे एक इमोशन की तरह देखते हैं जिससे साथ हमने मेमोरीज बनाई थी अपने बचपन में और आज भी बनाए जा रहे हैं। तो हम तो चाहेंगे ऐश का कैरेक्टर और पोकेमोन कभी भी ख़त्म ना हो और हम इसे हमेशा देखते ही रहें। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था, कोई स्क्रिप्ट नहीं थी, मैं बस अपने व्यूज़ और फीलिंग्स आपको बताना चाहता था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी मस्त इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Till then bye bye.
Metapod.